नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का मैं ओनली आईएएस फाउंडेशन चैनल पर। मैं हूं मोहम्मद आसिम और दोस्तों आज हम लोग ओल्ड एनसीईआरटी rs sharma इसका चैप्टर नंबर 23 डिस्कस करने जा रहे हैं और आज हम लोग बात करेंगे हर्षवर्धन डायनेस्टी के बारे में या पुष्यभूति डायनेस्टी के बारे में, हर्षवर्धन के टाइम्स के बारे में, उनके एरा के बारे में आज हम लोग यहाँ पर बात करने जा रहे हैं। ठीक है, तो आज के सेशन को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले जैसे आपको पता है कि अभी विश्वास दिवस का ऑफर्स चल रहे हैं। विश्वास दिवस के ऑफर के चलते बहुत सारा डिस्काउंट अभी आपको अवेल हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका संकल्प 4.0 बैच जो है वो भी आपको दस हज़ार रुपये में अवेल हो जाएगा। उसके अलावा जैसे आप टाइटन बैच देख रहे हैं तो वो आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाएगा, जो आपका प्योर इंग्लिश वाला बैच है। सिमिलरली प्रहार बैच आपको सात हज़ार रुपये में मिल जाएगा और जो प्रारंभ 2026 के लिए है, है ना, ये बेसिकली कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए है जो अभी कॉलेज में है और वो अभी 2026 में 27 में जाके एग्जाम देने वाले हैं, तो ये उनके लिए बैच है क्योंकि यहाँ पर सेमेस्टर वाइज आपको पढ़ाया जाएगा, आपको प्रिपेयर किया जाएगा। तो ये बैच अभी आपको 29,999 रुपीज यानी कि तीस हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो ये ऑफर्स अभी आपके टेंथ ऑफ मार्च तक वैलिड हैं, आप इनको इस इन ऑफर्स को अभी इस डेट तक अवेल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Harsha and his times को लेकर। Very sorry about it, yes. तो आज हम पढ़ने वाले हैं Harsha and his times को लेकर। तो यहां तक अभी हमने जो कहानी डिस्कस कर ली है उसको जरा एक बार मैं आप लोगों के साथ वापस से रिकॉल करवाऊंगा, है ना। तो यार अभी याद करिए कि हम गुप्ता पीरियड जब पढ़ रहे थे, गुप्ता पीरियड के टाइम पे मैंने आपको ये बात बता दी कि भाई गुप्तास के टाइम में जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो एक बहुत बड़ा रीजन बनता है उनके डाउनफॉल का। क्यों? गुप्ताओं ने जो भी, गुप्तास ने जो भी एरियाज को जीता, बहुत सारे एरिया ऐसे थे जो उन्होंने उसको जीता, तो जीतने के बाद उस एरिया को उन्होंने एनेक्स नहीं किया या फिर मैं कहूं उस पर कब्जा करके रखा नहीं, रादर देन वो राजा को जहां जिसको हराया उसी को दे दिया और ये कहा कि आपको मेरी सुजरानिटी या मेरी संप्रभुता या मेरी जो डोमिनेंसी है उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो गुप्ताज एक जगह को जीतते थे, जीतने के बाद वो जगह वो जमीन उन राजाओं से ली नहीं, वो टेरिटरी उन राजाओं से लिया नहीं, रादर ये कह दिया कि आप ही इसको गवर्न करो, बस आपको मेरी संप्रभुता यानी मेरी सॉवरेनिटी, मेरी डोमिनेंसी को मानना पड़ेगा। इस तरह से गुप्ताओं ने बहुत सारे अपने फ्यूडेटरीज बना लिए। तो ये जो बाकी एरियाज बने वो गुप्ताओं के फ्यूडेटरीज थे। मैं जो बहुत सारा एरिया था गुप्ताओं का जो उन्होंने जो उनके टेरिटरी में आता था वो उसको डायरेक्टली गवर्न नहीं कर रहे थे, रादर देन इनडायरेक्टली गवर्न कर रहे थे। ये मैंने कहानी आपको बताई थी और यही एक बड़ा रीजन बनता है उनके डाउनफॉल का। क्यों? क्योंकि जब गुप्तास का डाउनफॉल शुरू होता है, जब हुणों का आक्रमण होता है, तो हुणों के आक्रमण के टाइम पे गुप्तास काफी वीक हो जाते हैं, है ना। और जो इसके बाद रूलर्स भी आते हैं स्कंदगुप्त, कुमारगुप्त के बाद, वो उसको हुणों के आक्रमण को नहीं उसको नहीं सामना कर पाते हैं और गुप्तास का डाउनफॉल जो है, डिक्लाइन जो है वो होने लग जाता है। और जब गुप्तास वीक होते हैं तो उनके फ्यूडिटरीज वो स्ट्रांग होने लगते हैं या फिर वो अपने आप को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करने लगते हैं। तो गुप्ता के रूल खत्म होने के बाद जो फेज आता है ancient history के अंदर, उसको हम लोग पोस्ट गुप्ता पीरियड कहते हैं। तो प्लीज इसको यहाँ पर एक बार मेंशन कर लीजिए। हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं आज वो होगा आपका post Gupta period, post Gupta period, ठीक है ना। जैसे हमने देखा कि मौर्यन एम्पायर था और मौर्यन एम्पायर के बाद जब मौर्यन एम्पायर बहुत बड़ा साम्राज्य था, राइट, नीचे की साउथ इंडिया की डीप साउथ की स्टेट छोड़ दीजिए तो वहाँ से लेकर ऊपर इनफैक्ट आप पूरा नॉर्थ इंडिया देख लीजिए कवर हो जाएगा, तो वहाँ तक मौर्यन एम्पायर था। लेकिन जब मौर्यन एम्पायर डिसइंटीग्रेट करता है तो फिर उसके बाद पोस्ट मौर्य पीरियड में हमने देखा कि फ्रैगमेंटेशन हो जाता है, डिसइंटीग्रेशन हो जाता है और छोटे-छोटे डायनेस्टीज देखने को मिलते हैं। नॉर्थ इंडिया में मैंने आपको बताया था कि सुंगास, कानवास, सातवाहन देखने को मिलते हैं, है ना, नेटिव रूलर्स में, not north India, native rulers. जो सुंगास एंड कानवास थे वो आपको यूपी बिहार के एरिया में दिखे, जो सतवाहनास थे वो आपको डेक्कन के एरिया में दिखे, राइट। फिर मैंने आपको फॉरेन रूलर्स के बारे में बताया था, Indo Greeks, then Scythians, then Parthians, then Kushans, right. और फिर मैंने आपको साउथ इंडिया के बारे में बताया था, चोला, चेराज एंड पांड्यास। फिर देन गुप्ता पीरियड शुरू होता है, लेकिन जब गुप्ता पीरियड भी डिक्लाइन होता है तब यहाँ पर पोस्ट गुप्ता पीरियड आता है। जब हम पोस्ट गुप्ता पीरियड पढ़ेंगे तो पोस्ट गुप्ता पीरियड में we will discuss it in two parts. इसको भी दोस्तों हम लोग यहाँ पर दो पार्ट्स में डिस्कस करने वाले हैं। पहला वाला पार्ट जो मैं आपको डिस्कस कराऊँगा वो रहेगा नॉर्थ इंडिया को लेकर। प्लीज एक बार अच्छे से इसको बना लीजिएगा, फिर मैं आपको चैप्टर का के थ्योरी में जाऊँगा। पहले एक बार मैं आपको पूरा जस्ट समझा दूँगा, ठीक है। तो नॉर्थ इंडिया का पोर्शन और इधर आप लिख लीजिए साउथ इंडिया, सेम चीज है, सेम जैसे आपने मौर्यास के बाद पोस्ट मौर्य का पीरियड देखा था, है ना, North India native rulers, South India deep south, Chola Chera Pandyas, वैसे अब यहाँ पर जो हिंदुस्तान था पोस्ट गुप्ता पीरियड में वो दो भागों में डिवाइड हो गया था, या फिर मैं कह सकता हूँ दो पार्ट्स में उसको पढ़ने वाले हैं, मेजॉरिटी वाला जो पोर्शन हमको डिस्कस करना है। जब मैं आपसे नॉर्थ इंडिया की बात करूँगा तो यहाँ पर I will discuss about a dynasty called as Pushyabhuti dynasty. Please note कर लीजिएगा। यहाँ पर हम बात करेंगे, यहाँ पर हम बात करेंगे पुष्यभूति डायनेस्टी, पुष्यभूति डायनेस्टी। इसी डायनेस्टी को हम लोग वर्धन डायनेस्टी भी कह रहे थे, इसको हम लोग वर्धन डायनेस्टी भी कहते हैं, ठीक है। अदर साइड हम साउथ इंडिया की बात करेंगे तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे अबाउट दी चालुक्यास, चालुक्यास। यहाँ पर हम बात करेंगे अबाउट दी पल्लवास। और ये दोनों ही, इन दोनों के बीच में काफी कॉन्फ्लिक्ट लगातार चलता रहा। सो इनके बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट था वो हमारे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला जो पोर्शन है जो हमें आज डिस्कस करना है, this we are dealing in chapter number 23, राइट। और ये वाला जो चैप्टर, ये वाला जो पोर्शन है चालुक्य एवं पल्लवास का, इसको हम डील करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, that is chapter number 24, RS Sharma. Clear है यहां तक बात? यहां तक बात क्लियर है, ठीक है। तो बेसिकली ये जो चैप्टर नॉर्थ इंडिया का पोर्शन है, अब यहां देखिएगा नॉर्थ इंडिया के पोर्शन में मैंने आपसे बोला कि पुष्यभूति डायनेस्टी यहां पर रूल करना स्टार्ट करती है, है ना। और एक्चुअली आप देखोगे तो जो फाउंडर थे इसके वो पुष्यभूति ही थे, ठीक है। तो इस डायनेस्टी के जो फाउंडर हैं, founder he is Pushyabhuti himself, Pushyabhuti, right. लेकिन जो इस डायनेस्टी के मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर समझ में आते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर इस डायनेस्टी के जो होते हैं, ठीक है, इनका नाम था प्रभाकर वर्मन, ठीक है ना, इनका नाम था प्रभाकर, प्रभाकर, प्रभाकर वर्मन के यहां पर तीन बच्चे थे या तीन उनके, अ, बच्चे थे। वन वाज, प्लीज नोट करिएगा, one was Rajyavardhan, one was Rajyavardhan, one was Harshavardhan. इनका नाम आपने सुना होगा, हर्षवर्धन। मैंने बताया ना इसको वर्धन डायनेस्टी भी कहते हैं, हर्षवर्धन। और एक इन दोनों की यहां बहन भी थी, her name was Rajyashri, her name was Rajyashri. Note कर लीजिए, अब मैं आपको कहानी बताता हूं, ठीक है। Post Gupta period, post Gupta period, North India, we will discuss about the Pushyabhuti dynasty, and on the South India portion हमारे पास दो डायनेस्टी है, that is Chalukya and the Pallavas, ठीक है। यहां तक आई होप सबको कहानी समझ में आ गई होगी। जो पुष्यभूति डायनेस्टी थे उसके फाउंडर पुष्यभूति थे, ठीक है। ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे, ये, ये बेसिकली थानेश्वर से ये डायनेस्टी रूल करना स्टार्ट करती है हरियाणा में, प्रेजेंट डे हरियाणा में, लेकिन तब एक्सपेंशन नहीं होता है, ठीक है। Most important ruler was Prabhakar Varman, और वहां से कहानी शुरू होती है। राज्यवर्धन इनके लड़का था, हिज एल्डेस्ट सन, बड़ा, बड़ा लड़का राज्यवर्धन, छोटा लड़का वाज हर्षवर्धन और उनकी बेटी राज्यश्री। यहां तक कहानी क्लियर हो गई, ठीक है। यहां से कहानी में ऐसा, यहां से कहानी जो है वो स्टार्ट होगी फैलना, और हर्षवर्धन या फिर हम कहेंगे जो पुष्यभूति डायनेस्टी है वो एक्सपैंड करना स्टार्ट करती है। क्लियर है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये दोनों ही जो आप देख रहे हैं नॉर्थ और साउथ, चालुक्याज और इस साइड जो हो रहा है, ये कंटेम्प्रेरीज भी है। यानी कि जिस वक्त यहां पर आप देखोगे हर्षवर्धन रूल कर रहा है तो उस वक्त चालुक्य का रूलर पुलकेशन टू भी उस वक्त वहां पर है। हम इनकी एक लड़ाई के बारे में बात डिस्कस करेंगे कि पुलकेशन टू ने डिफीट कर दिया था हर्षवर्धन को, और वो डा-, वहां से इन दोनों के रूलर्स की जो, अ, डिवाइडिंग लाइन है, जो टेरिटोरियल, अ, बाउंड्री है वो फॉर्म हो जाती है नर्मदा रिवर, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लोग ये अगली क्लास में डिस्कस करना है। यहाँ पर हम लोग इसके एक राजा पुलकेशन टू के बारे में बात करेंगे, एक पासिंग रेफरेंस यहाँ पर देंगे हम लोग, ठीक है। एंड then पल्लवास, इनके और भी अदर रूलर्स हैं उसको भी देखेंगे, है ना, चालुक्यास के रूलर्स को देखेंगे और इन दोनों के बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको भी हम लोग अगले चैप्टर 24 के अंदर कवर करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पर एक डायग्राम बना के देना चाहता हूं जिसको मैं चाहूंगा थोड़ा आप देख लीजिए, रफ डायग्राम है बट इसको आप एक बार देख लीजिए, ठीक है, ठीक है। एनीवे, ठीक है, यहां तक आप देख लीजिए, ठीक है। अब यहां पर एक बार समझिएगा, ये जो पोर्शन है यहां वाला, दिस इज समवेयर, ये आपका पोर्शन है जो बेसिकली मैं कह रहा हूं कि थानेश्वर का एरिया हो गया, ठीक है ना। उसके बाद आपको ये वाला जो एरिया दिख रहा है ये आपका हो गया कन्नौज का एरिया, ठीक है, जहां पर मौखरीज रूल कर रहे थे, राइट। उसके बाद यहां पर आपको दिखेगा कि ये वाला एरिया समवेयर अराउंड यहां पर आपको बंगाल में शशांक ऑफ गौड़, गौड़ के राजा शशांक यहां रूल कर रहे थे, ठीक है। ये आपको उधर दिखेगा, this is the area of Malwa, right, ठीक है। फिर आपको उधर भी एक छोटा सा एरिया दिखेगा मैत्रिकाज, राइट। तो इस प्रकार से जब हम देखेंगे गुप्ता डिक्लाइन करते हैं तो नॉर्थ इंडिया के अंदर आपको ये दिखेगा कि ये इस प्रकार से डिवाइड हो गया था। और यहाँ पर जो नदी बहती है आपको पता है, दिस इज नर्मदा रिवर, है ना, नर्मदा रिवर यहां पर बह रही है, तो नर्मदा रिवर बाउंड्री बन जाती है, राइट। तो एक बार जरा समझ लीजिए पूरा, यहां वाला जो पोर्शन है, सॉरी, ये वाला जो पोर्शन है, दिस इज, दिस इज जहां पर कन्नौज था, और इधर वाला पोर्शन जहां मैं, जहां पर मौखरीज रूल कर रहे थे, ये वाला जो पोर्शन है this is the portion of Gaur, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन है आपका मालवा का। ऐसे ही आप इधर देखो, ये वाला जो पोर्शन है मैत्रिकास का, ठीक है। नीचे यू विल फाइंड यहां से यहां तक ये वाला area, this entire area is ruled by Chalukyas, और यहां पर आपको मिलेगा पल्लवास। तो ये वाला एरिया वाज पल्लवास का, ठीक है। ये वाला एरिया जो है वो है आपका चालुक्यास का। डायग्राम इसलिए बना रहा हूं ताकि आपको पूरी पिक्चर क्लियर हो जाए पोस्ट गुप्ता पीरियड में क्या चल रहा है, ठीक है। यहां पर आपको जो रफली दिख रहा है that is the area of Gaur, Gaur kingdom, ठीक है। यहां पर जो आप देख रहे हैं दिस इज द एरिया जहां पर मौखरीज रूल कर रहे हैं, मौखरी, ठीक है ना। और मौखरीज का वो एरिया है जहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा, ये एक मिलेगा आपको, अ, यहां पर कन्नौज है, ठीक है ना। क्या है? कन्नौज, ठीक है। तो एक सिटी तो ये हो गया जो मौखरीज के अंदर आता था। ऐसे ही मौखरी के अंदर एक सिटी और है जिसको लिख लीजिए अयोध्या, अयोध्या। एक सिटी आपको और मिलेगा and that is Mathura, that is Mathura. तो ये कुछ सिटी है जिसके अराउंड मौखरीज यहां पर रूल कर रहे थे, ये इन्हीं के किंगडम में टेरिटरीज के अंदर आता था, ठीक है। और यहां पर जो आपको दिख रहा है दिस इज थानेश्वर, This is Thaneshwar, और यही थानेश्वर से ही ये डायनेस्टी जो है वो स्टार्ट होती है। तो ये है वो सिनारियो इंडिया का जब इंडिया में पोस्ट गुप्ता पीरियड शुरू होता है। मैंने आपको डेलिबरेटली इतना टाइम लेके ये पिक्चर बनाने की कोशिश करी है ताकि आपको पूरी कहानी क्लियर हो जाए। तो थानेश्वर से कहानी शुरू होगी, ठीक है, फिर वो आगे बढ़ेगी और यहां से अब ये डायनेस्टी एक्सपैंड करना स्टार्ट करेगी। नाउ अब होता है यहां पर इस जगह पे, इफ यू विल सी, इधर पे होगा हुणों का आक्रमण। हुण यहां पर कहीं बैठे हुए थे, ठीक है, यहां पर कहीं आपको मैं इस साइड लिख रहा हूं, ठीक है, लेकिन हुणों का आक्रमण जो है वो ऐसे होना शुरू होगा, हुणों का आक्रमण जो है वो ऐसे होना स्टार्ट होगा। तो हुण will attack during the period of Gupta. और जब गुप्ता यहां पर रूल कर रहे थे, ये बड़ा सा पोर्शन आप देखोगे ना, तो ये वाला पोर्शन जो है उस वक्त बड़ा सा portion, this, this entire portion, ये पूरा आपको देखने को मिलेगा, गुप्ताज यहां पर रूल कर रहे थे, ठीक है। अब जैसे नीचे आप देखोगे वकाटाका थे, वो भी गुप्ताज के फ्यूडिटरी थे, राइट। लेकिन वही है, जब गुप्ताज डिक्लाइन किए, जब गुप्ता डिसइंटीग्रेट किए, तो गुप्ता के डिसइंटीग्रेशन के बाद जैसे चालुक्याज यहां पर आ गए, यहां पल्लवाज आ गए, ठीक है। फिर इधर भी आप देखोगे तो मौखारीज, गौड़, ये सब एरिया अलग-अलग यहां पर बनना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो ये है पूरी जो जिस्ट है अभी राइट नाउ, जो आपको पोस्ट गुप्ता पीरियड की सिचुएशन को समझना है। अब आगे की कहानी जरा समझिएगा, कहानी चलती कैसे है, जरा देखिए। अब राज्यवर्धन जब थे तो राज्यवर्धन के टाइम पे ही, राज्यवर्धन के टाइम पे हुआ क्या, प्लीज नोट करिएगा, राज्यवर्धन, राज्यवर्धन, ठीक है, ये आ, पता है आपको कहां से, थानेश्वर से रूल कर रहे थे, थानेश्वर से रूल कर रहे थे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी बहन यानी कि राज्यश्री की जो वेडिंग है, शादी है, राज्यश्री की जो शादी है वो करवा दी मौखरी के राजा ग्रहवर्मन से। मौखरी के यहां पर रूलर थे, इनका नाम था ग्रहवर्मन। तो ग्रहवर्मन से जो है वो यहां पर शादी कराई। तो बेसिकली यहां पर एक मैट्रिमोनियल अलायंस जो है वो इन दोनों के बीच में यहां डेवलप हो गया। मैट्रिमोनियल अलायंस जो है वो इन दोनों के बीच में यहां डेवलप हो गया। तो यहां पर आप अगर नोटिस करिए तो यहां अब राज्यश्री इधर पहुंच जाएंगी। राज्यश्री अब यहां पहुंच गई, शादी हो गई ना, तो राज्यश्री यहां पहुंच गई। राजा वहां के कौन थे, ग्रहवर्मन थे। लेकिन एट द सेम टाइम यहां पर ये इस जगह आप देखेंगे तो ये था यहां पर किंगडम ऑफ गौड़, और गौड़ के जो राजा थे वो थे शशांक। गौड़ के राजा थे शशांक, ठीक है। और इधर आपको मिलेगा यहां पर, इधर था मालवा, यहां पर था मालवा, ठीक है। इन दोनों ने मिलकर दे यूनाइटेडली अटैक्ड मौखरीज, ठीक है। और ये जो एरिया है, this was the area of Kannauj, area of Kannauj. और जो कन्नौज का एरिया है ना दोस्तों, ये एरिया काफी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इस कन्नौज के अराउंड, क्योंकि ये बसा जो है ना वो दो नदियों के बीच में, दोआब के एरिया में फंसा हुआ, बसा हुआ है ना। यहां पर क्या इसके एडवांटेज थे कि ये सेट, ये nestled नेस्टेड मतलब नेस्टेड बिटवीन, नेस्टेड इन दोआब, दो आब यानी कि दो वाटर बॉडीज के बीच में बसा हुआ ये एरिया था कन्नौज का, बड़ा ही फर्टाइल था, ठीक है। कन्नौज, कन्नौज प्रोमिनेंस में क्यों आया? नंबर वन, एक तो ये बड़ा फर्टाइल था, दोआब के एरिया में था। दूसरा, पाटलिपुत्र जो था वो डिक्लाइन कर रहा था, गुप्तास की जो जगह थी वो डिक्लाइन कर रही थी, वहां पर करेंसी खत्म हो रही थी, कॉइन्स धीमे धीमे हमने देखा कि कम होते चले गए, है ना। तो जब पाटलिपुत्र डिक्लाइन किया तो कन्नौज प्रोमिनेंस में आना स्टार्ट हो जाता है। दूसरी बात, इसका फोर्टिफिकेशन बड़ा ईजी था, फोर्टिफिकेशन बड़ा ईजी था, है ना। अरे भाई ये नदी बह रही है, है ना, ऐसी नदी बह रही है, एक नदी ऐसे बह रही है, बीच में एरिया है, तो बेसिकली दुश्मन इसको इजीली खेद भी नहीं पाएंगे और फोर्टिफिकेशन इसका करना आसान था, ठीक है ना। तो कन्नौज यहां पर प्रोमिनेंस में क्यों आया, ये बात आपको समझ में आ रही होगी। अब हुआ क्या, जब इन लोगों ने यहां पर इसको अटैक किया तो इस वक्त यहां पर राज्यवर्धन थे, और जब राज्यवर्धन के टाइम पे जब अटैक हुआ तो इनकी जो बेसिकली यहाँ राजश्री बहन थी वो एक तरह से कैप्टिव में आ गई, ठीक है। तो जब शशांक गौड़ के राजा और मालवा जब ये दोनों मिलकर अटैक करते हैं मौखरीज के किंगडम को, that is Kannauj, तो ग्रहवर्मन की वहां पर डेथ हो जाती है। Grahavarman is basically killed, Grahavarman मारा जाता है और राजश्री जो है वो शशांक ऑफ गौड़ जो है उसको पकड़ के ले जाता है, यानी कि कैप्टिविटी में रख लेता है। जब ये बात राज्यवर्धन को पता चलती है तो राज्यवर्धन अटैक्स कन्नौज, और राज्यवर्धन जब कन्नौज को अटैक करता है तो राज्यवर्धन हार जाता है, ठीक है। राज्यवर्धन हार जाता है, भाई ऑब्वियसली बात है कि एक बड़ा ही गुस्सा उसके अंदर था, लेकिन राज्यवर्धन यहां पर हार जाता है। राज्यवर्धन के बाद जो गद्दी में बैठा वो था हर्षवर्धन। हर्षवर्धन और हर्षवर्धन ने जब यहां अटैक किया कन्नौज को, तो कन्नौज को जब अटैक किया तो वहां पर शशांक ऑफ गौड़ को हरा दिया। जब यहां पर इनको हराया तो भैया इनके पास दो काम थे, दो रीजंस थे अटैक करने के। नंबर वन, एक तो अपनी बहन को बचाना है और दूसरा जो भैया अपने भाई की डेथ हुई है राज्यवर्धन की, उसका बदला लेना है। ये दोनों ही यहां पर इनके पास टा-, यहां पर टू रीजंस भाई, दोनों चीजें है ना, revenge of, revenge of brothers death, brothers death, भाई की मौत का बदला, ब-, भाई की जो मौत हुई है उसका बदला लेना, और दूसरा सिस्टर राजश्री उसको छुड़ाना, ठीक है। ये पूरी कहानी है यहां पर जो घटती है, क्लियर है भाई। सोचो ना, थानेश्वर जो है, अब थानेसर और मौखरीज यानी कन्नौज, अब ये लोग एक होना चाहते हैं। एक्सपेंशन समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक्सपेंशन यहां क्या होता दिख रहा है इन लोगों को? इनको होता दिख रहा है कि यार ये लोग यहां से यहां तक एक हो जाएंगे, तो भैया ये एक्सपेंशन हो गया टेरिटोरियल। ये चीज इनको रास भी नहीं आ रही थी, इन्होंने अटैक कर दिया इसके ऊपर, इन दोनों ने मिलकर। जब अटैक हुआ कन्नौज हाथ से निकल गया और वो शशांक के पास आ गया, गौड़, गौड़ के पास, वो एरिया उनके अंदर आ गया। हर्षवर्धन जब वापस अटैक करता है तो हर्षवर्धन वापस से वो एरिया ले लेता है और गौड़ के राजा शशांक को भी हरा देता है।
क्लियर है? एक बार मैं आपको इस इमेज को यहाँ पर, ये जो आगे डायग्राम आएगा इसको जरा यहाँ पर गौर से देखिए, प्लीज सी। ये जो आप एरिया देख रहे हैं ये है आपका पुष्यभूति का टेरिटरी। स्टार्टिंग में जब थानेश्वर से ये शुरू होता है पूरा डायनेस्टी राज्यवर्धन राठौर और आपके प-, ये, अ, प्रभाकर वर्मन की, ठीक है ना। इधर आप देखो उनसे लगा हुआ ये आपको दिख रहा है यहाँ पर, this is the area of Maukharis, Maukharis और मौखारियों के आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे कुछ कुछ सिटीज जिसकी बात मैं कर रहा हूँ, जैसे कन्नौज हो गया, जैसे ये अयोध्या हो गया, जैसे ये मथुरा हो गया, राइट। उसके बाद आपको दिख रहा होगा, प्लीज सी, ये वाला देखिए, ये है एरिया मैत्रिकास का, है ना, ये मैत्रिकास का एरिया है और यहीं पर आपको विजिबल होगा, यहाँ पर ये नदी जो है वो जा रही है, this is the Narmada river, ठीक है। इसके नीचे आप देखिए तो ये जो पूरा टेरिटरी है, this territory is of Chalukyas, Chalukya rule कर रहे हैं। ये है पल्लवास का, ठीक है ना, पल्लवास जिनकी कैपिटल क्या थी, कांचीपुरम, और यहाँ पर देखिए ये है चालुक्या, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, चालुक्यास कहाँ के, बदामी के चालुक्यास, ठीक है ना। तो ये इतना तो पोर्शन आपको अच्छे से पता होना चाहिए, क्लियर है। और यहाँ पर समवेयर आपको गौड़ जो मिलेंगे वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। So this is the entire scenario. अब जरा आगे एक बार वापस आते हैं अपने ही इस डायग्राम पे, ठीक है। तो ये कहानी होपफुली यहाँ पर आपको समझ में आ गई होगी किस तरह से चली हुई है, ठीक है। इतना ही अपने अभी फिलहाल यहाँ पर दिया हुआ है। अच्छा, मालवा का राजा वाज देवगुप्त, ये भी आप चाहो तो यहाँ एड ऑन कर लो कि मालवा का जो किंग था, राजा था, उसका नाम था देवगुप्त, ठीक है, देवगुप्त। देवगुप्त और शशांक ने मिलकर मौखरीज को अटैक किया था, क्लियर है। नेक्स्ट, चलिए अब जरा यहां पर और भी चीजों पर नजर डालते हैं, जैसे कि हम बात करें हर्षवर्धन के रिलीजन की। हर्षवर्धन, हर्षवर्धन, इनके हम रिलीजन की बात करें, देखिए स्टार्टिंग में अगर हम देखेंगे तो ही वॉज अ शैवाइट, है ना, ही वॉज अ शैवाइट, लेकिन लेटर ऑन आप देखोगे कि ये बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, है ना। Initially he was a Shaivite, right, और बाद में फिर आप इनको बुद्धिज्म में कन्वर्ट होते देखोगे। और बुद्धिज्म में भी कौन सा बुद्धिज्म, बुद्धिज्म में भी हीनयान बुद्धिज्म, बुद्धिज्म में भी हीनयान बुद्धिज्म, ठीक है ना। और इंपॉर्टेंटली जब यहां पर, अ, ह्यून सांग आते हैं हर्षवर्धन के टाइम पे, हर्षवर्धन का वही टाइम है जब ये 606 एडी में बैठते हैं गद्दी पे, तो उसके बाद यहां पर पहुंचते हैं ह्यून सांग, ठीक है, यहाँ गद्दी पहुंचते हैं ह्यून सांग, सॉरी इनकी टेरिटरी में पहुंचते हैं, ठीक है। और ह्यून सांग अपने अकाउंट्स में बताते भी हैं, ठीक है, और बाद में पता चलता है कि जो, अ, हर्षवर्धन थे वो क्या, वो महायान बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, वो महायान बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। और महायान बुद्धिज्म की टीचिंग्स को बताने के लिए या उसको स्प्रेड करने के लिए यहां पर होती हैं टू असेंबलीज, यहां पर होती हैं टू असेंबलीज, ठीक है। और दो असेंबली कहां कहां पर होती हैं ये इंपॉर्टेंट है, एक आपको मिलेगी कन्नौज में और दूसरी आपको मिलेगी प्रयाग में, प्लीज नोट कर लीजिए। एक आपकी असेंबली हुई थी कन्नौज में और दूसरी असेंबली हुई थी प्रयाग में, दूसरी असेंबली हुई थी Prayag. Please note, please note, Kannauj और प्रयाग। क्लियर है? अच्छा, हमको जो है हर्षवर्धन के बारे में एक तो हमको पता चल गया कि हमको ह्यून सैंग के थ्रू पता चलता है, ह्यून सैंग के जो अकाउंट्स थे वो बताते हैं हर्षवर्धन के बारे में। इसके अलावा हर्षवर्धन का यहाँ पर एक इनका कोर्ट पोएट थे, हर्षवर्धन के एक कोर्ट पोएट थे जिनका नाम है बाणभट्ट। बाणभट्ट वो भी यहाँ पर अकाउंट्स अपना देते हैं, ठीक है। उसमें जो है पता चलता है कि हर्षवर्धन के बारे में हमको मतलब डिटेल्स जो है वो पता चलती है। क्लियर है? ऐसे ही हमको हर्षवर्धन के बारे में अहियोल इंस्क्रिप्शंस की भी पता चलता है, क्योंकि पुलकेशन टू उस इंस्क्रिप्शन में लिखवा देते हैं कि हर्षवर्धन को उन्होंने कैसे हरा दिया है और जो बाउंड्री है वो नर्मदा रिवर फाइनल हो चुकी है, यानी कि नर्मदा रिवर से ऊपर जो था वो पूरा एरिया जो है वो नॉर्थ इंडिया का है, मतलब उसके ऊपर हर्षवर्धन, उसके नीचे हर्षवर्धन नहीं आ सकता, ठीक है। तो वो बैटल बड़ी डिसाइसिव बैटल थी। जब ये बैटल यहाँ पर हुई तो इस बैटल में ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये बैटल जब हुई थी हर्षवर्धन और चालुक्य के रूलर पुलकेशन टू के बीच में, तो यहाँ पर जब हर्षवर्धन हार गया तो भाई ये डिसाइड हो गया कि दिस इज द बाउंड्री, इसके नीचे हर्षवर्धन नहीं आ सकता, वहाँ पर एरिया इनका है पुलकेशन टू का, और इसके ऊपर आप जो चाहे वो करो, ठीक है। तो बेसिकली अब साउथ नॉर्थ साउथ जो एक्सपेंशन है वो पॉसिबल नहीं था क्योंकि बाउंड्री डिसाइड हो गई, ठीक है। लेकिन ईस्ट वेस्ट एक्सपेंशन जो करना करो, और ईस्ट वेस्ट एक्सपेंशन में ही जो है कभी यहाँ से एक्सपैंड हुआ तो और एक्सपेंशन, कभी ये भी इनके अंदर आ गया, ऐसे आ गया, इस प्रकार से एक्सपेंशन जो है वो आगे चलता रहता है। क्लियर है? आई होप यहाँ तक बात आपको समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पर क्या हुआ जो मैं आपको आगे बता रहा था, यहाँ पर आइए। यहाँ पर जब दो असेंबलीज होती है, कन्नौज की असेंबली जब होती है तो ये असेंबली शुरू हुई, यहाँ पर लोग इकट्ठा हुए। अब जब लोग इकट्ठा हुए तो यहाँ पर जब बोलना शुरू किया तो भाई यहाँ पर पाँच दिन तक तो कोई कुछ नहीं बोला। भाई उसमें यह भी बोल दिया था कि भाई किसी को अगर मेरी टीचिंग से, भाई महायान बुद्धिज्म को स्प्रेड करने की बात हुई तो महायान बुद्धिज्म को स्प्रेड कराने के लिए जो टीचिंग्स यहाँ पर दी जा रही थी, ह्यून सांग ने यह भी कह दिया कि भैया जिसको मेरी टीचिंग से कोई ऑब्जेक्शन लगे या किसी को कोई अगर आ, ऐसा लगे कि मैं गलत बोल रहा हूं तो वो मुझे ओपनली चैलेंज कर सकता है, हम लोग डिस्कशन करेंगे, खूब इस पर आराम से बातें करेंगे, ठीक है। पाँच दिन तक तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन जब ऐसा पाँच दिन के बाद क्या हुआ कि भाई लोग जो है, जो उनके स्कॉलर्स थे बड़े वो हो गए कि यार क्या बातें कर रहे हो यहाँ पर। और इनफैक्ट ऐसा भी हुआ कि ह्यून सांग को मारने की बात कही गई, इनफैक्ट हर्षवर्धन को मारने की बात करी गई। तो जब हर्षवर्धन को पता चला तो हर्षवर्धन ने बोला कि भैया ह्यून सांग को किसी ने अगर हाथ लगाया तो मुझसे बड़ा कोई नहीं होगा। मतलब हालात जो है इस हद तक यहाँ पर आ गए थे। तो एक जो असेंबली होती है महायान बुद्धिज्म को स्प्रेड करने के लिए, एक कन्नौज में होती है, दूसरी यहाँ पर प्रयाग में होती है, ठीक है। ये अपने यहाँ पर चीजें दो हैं बताई गई है, क्लियर है। अब इसके अलावा एक चीज और है जो आपको अभी तक आपने पढ़ी होगी, जैसे हम लोग कई सारे संवत के बारे में पढ़ चुके हैं, जैसे हम लोग ने विक्रम संवत के बारे में पढ़ा था, राइट। विक्रम संवत याद करिए 57 बीसी है ना, 57 बीसी हमने बहुत पहले स्टार्टिंग में पढ़ा था। इसके अलावा हमारा जो है एक चलता है ग्रेगोरियन कैलेंडर, जो आपका अंग्रेजी कैलेंडर जिसको बोलते हैं, यानी वो चलता है आपका जीरो एडी में, ठीक है। उसके अलावा हमने देखा कनिष्क के टाइम पे आया है ना, यानी कुषाणों के टाइम पे आया तो कनिष्क एरा हो गया।
कनिष्क का एरा हो गया, है ना, 78 एडी उसको बोलने लगे हम लोग, राइट। उसके बाद आपका गुप्ता एरा आता है, गुप्ता एरा जब चंद्रगुप्त वाला टाइम आता है, गुप्ता एरा, और गुप्ता एरा आपका क्या होता है, 320 एडी के आसपास, ठीक है। वैसे ही यहाँ पर जब हर्षवर्धन रूल करते हैं तो हर्ष का एरा जो है वो यहाँ पर जो बोला गया है it is from 6068, 606 यहाँ पर एडी देख। तो ये कुछ इस प्रकार से चीजें हैं जो अगेन मैंने जैसे आपको शेयर कर दिया, आप चाहें तो इसको यहाँ पर नोट कर सकते हैं। क्लियर है? ठीक है। अब यहाँ पर तीन प्ले भी थे जो हर्षवर्धन ने लिखे थे। दोस्तों मैं आपको पूरा क्रक्स कर रहा हूं, उसके बाद हम चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा हर एक चीज कवर हो गई है। प्लीज राइट थ्री प्लेस। अब राजा जो है वो राजा कब दिखेगा? जब वो इस तरह ही काम करेगा, भैया ये भी कर दिया वो भी कर दिया, राजा है ना वो प्रजा से अलग कैसे है? अरे बाकी लोग भी ये काम कर सकते हैं, बट राजा के एक्स्ट्रा कुछ कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए, कुछ एक्स्ट्रा उसकी टैलेंट होना चाहिए। तो बेसिकली यहाँ पर हर्षवर्धन ने तीन प्लेस लिखे। अभी कहने को बोला जाता है कि हर्षवर्धन ने लिखे, बट ऑब्वियसली यहाँ पर हर्षवर्धन के साथ साथ मतलब हर्षवर्धन के नाम में लिखे गए थे, है ना। नंबर वन प्रियदर्शिका, प्लीज नोट कर लीजिए, प्रियदर्शिका, प्रियदर्शिका। सेकेंड एक प्ले दूसरा लिखा गया रत्नावली, रत्नावली। थर्ड, थर्ड प्ले लिखा गया था, नोट कर लीजिए, नागानंद। ये तीन प्ले थे जो हर्षवर्धन ने लिखे थे, ठीक है। अब ये बोला जाता है हर्षवर्धन ने लिखे थे, बट बेसिकली ऑब्वियसली राजा ये थोड़ी लिख पाएगा, बट हाँ इनके टाइम पे या फिर हाँ पैट्रोनेज जो है वो इन्हीं का था। और ये नाम जो है बार बार मतलब ऐसा बोला जाता है कि हर्ष ने लिखे, हर्ष ने लिखे, जस्ट टू शो कि हाँ भाई राजा ने काम किया हुआ है। क्लियर है? तो कहानी बस इतनी सी है, इससे ज्यादा यहाँ पर कहानी और कुछ ज्यादा है नहीं। इस चैप्टर के अंदर बड़ा छोटा सा चैप्टर है। क्लियर है? अब जरा कुछ बातें जो मैं आपको बता रहा हूं उसको भी एक बार यहाँ पर आप अच्छे से समझिएगा। देखिए सबसे पहले हमने ये समझा था कि डिक्लाइन जो होता है गुप्तास का, तो उसके रीजंस क्या थे, वो भी आप यहाँ पर थोड़ा सा समझ के चलिएगा, है ना। रीजंस क्या थे डिक्लाइन के, रीजंस क्या थे डिक्लाइन के सर वो आपने बता दिया। नंबर वन क्या था, हुणों का आक्रमण हुआ था, याद करिए। पहला क्या था, हुण का इन्वेजन हुआ था, है ना, हुण का इन्वेजन हुआ। नंबर टू डिक्लाइन का रीजन क्या रहा, नंबर टू इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी खत्म हो रही थी, है ना, इकोनॉमिक जो प्रॉस्पेरिटी थी वो पूरी तरह से खत्म हो रही, धीमे धीमे खत्म हो रही थी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी गुप्तास के टाइम पे, है ना। इसके अलावा क्या रीजन था गुप्तास के डिक्लाइन का, नोट करिए कि भैया वेस्टर्न इंडिया उनके हाथ से निकल गया था, लॉस ऑफ वेस्टर्न इंडिया, गुप्तास के हाथ से वेस्टर्न इंडिया निकल गया था, ठीक है। तो ये कुछ रीजंस थे जिसकी वजह से यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। और इसके अलावा सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट था वो था पॉइंट नंबर डी, जो बहुत से डिसाइसिव रोल प्ले किया, वो था बर्थ ऑफ फ्यूडिटरीज या फिर फ्यूडिटरीज का स्ट्रांग होना। फ्यूडिटरीज जो थे गुप्तास के वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते चले जा रहे थे, है ना। और जब गुप्ता एक बार फुल्ली यहाँ पर जब डिक्लाइन कर जाते हैं तो वो इंडिपेंडेंट अपने आप को घोषित करने लगते हैं, ठीक है ना। यहां तक की कहानी हम लोग ने पढ़ी थी। फिर मैंने आपको बताया कि इमरजेंस है वो होता है लोकल प्लेयर्स का, ठीक है ना। Emergence of, emergence of, emergence of regional states in North India, ठीक है ना। नोट करिएगा, emergence of regional states in North India, emergence of regional states in North India, ये भी मैं आपको यहां पर कवर करा चुका हूं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, पांच यहां पर रीजनल स्टेट्स हैं जिनका आपको नाम जो है मैंने लिखाया हुआ है। नंबर वन क्या मैंने आपको बताया, प्लीज नोट करिए। एक तो हो गया आपका पुष्यभूति डायनेस्टी, एक तो हो गया पुष्यभूति, दूसरा हो गया, प्लीज नोट करिएगा, प्लीज नोट करिए, गौड़, ठीक है, या फिर लिख लीजिए पहले आप लोग मौखरीज, मौखरी, ठीक है, फिर लिख लीजिए सी पॉइंट गौड़, लिख लीजिए गौड़, फिर उसके बाद डी पॉइंट लिख लीजिए माल, अ, मैत्रिकाज, मैत्रिकाज, और फिर उसके बाद ई पॉइंट लिख लीजिए, very important, Maukhari, Pushyabhuti, Gaur and obviously regional states में एक आ गया आपका हुणा। हुण भी एक पोर्शन को जो है वो वहां पर रूल कर रहे थे, ठीक है। तो जैसे कश्मीर हो गया, पंजाब हो गया, वेस्टर्न, वेस्टर्न इंडिया का जो पोर्शन हो गया, वहां पर हुण यहाँ पर रूल कर रहे थे। तो रीजनल स्टेट जो है उनका यहाँ पर जन्म होता है और ये रीजनल स्टेट्स में आपस में यहाँ पर लड़ाई जो है वो शुरू हो जाती है। तो पोस्ट गुप्ता का जो फेज है, जो पोस्ट गुप्ता का फेज है, इस फेज में आपने देखा कि डिसेंट्रलाइजेशन और ज्यादा हो गया, डिसेंट्रलाइजेशन और ज्यादा बढ़ने को बढ़ता हुआ चला गया। जैसे हमने देखा था ना कि मौर्यन पीरियड में सेंट्रलाइजेशन बहुत ज्यादा था, है ना, एक बहुत ही ज्यादा एग्रेसिवली सेंट्रलाइज सिस्टम था मौर्यास का, लेकिन पोस्ट मौर्य में ऐसा देखने को नहीं मिलता है। सिमिलरली गुप्तास के टाइम पे जो सेंट्रलाइजेशन था थोड़ा बहुत, लेकिन वो और डिसेंट्रलाइज हो जाता है। थोड़ा बहुत जो एरिया भी गुप्तास देख रहे थे, बाकी जो फ्यूडटरीज को दे दिया था। तो एक तो डिसेंट्रलाइजेशन बहुत ज्यादा बढ़ गया था रीजनल स्टेट्स के अंदर, और दूसरा वही चीज कि फ्यूडटरीज बहुत पावरफुल हो रहे थे, फ्यूडटरीज जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग यहाँ पर देखने को मिल रहे थे। तो ये सिनारियो है जो पूरा चल रहा था, ठीक है। इसके बाद मैंने आपको पूरा पुष्यभूति डायनेस्टी के बारे में पूरा कवर करा दिया, ठीक है। अच्छा, एक चीज और है यहाँ पर जो मैं आपको बताना भूल गया, हर्षवर्धन जब थ्रोन में बैठता है तो वो बुद्धिस्ट एक मॉन्क था दिवाकर गुप्ता, उनके साथ यहाँ पर असिस्टेंस लेता है। इसको भी यहाँ पर आप नोट कर लीजिए। जब हर्षवर्धन बैठा और जब वो अटैक करता है तो वो दिवाकर वो दिवाकर गुप्ता की, की यहाँ पर हेल्प लेते हैं। He was a Buddhist monk, he was a Buddhist monk, ठीक है। ये एक पॉइंट नोट करिएगा। एक पॉइंट ये भी है कि जब शशांक ऑफ गौड़ जब ये अटैक करते हैं मौखरीज को, तो बेसिकली उस वक्त जो यहाँ पर बोधि ट्री था, बोधि ट्री को भी ये क्या करते हैं, बोधि ट्री को तो मतलब काट, काट देते हैं और फाल्गु नदी में फेंक दिया, ठीक है। इसको पॉइंट्स को नोट कर लिए, दो फैक्ट पॉइंट्स है जो आपको यहाँ पर नोट कर लेना चाहिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर हर्षवर्धन को भास्कर वर्मन, कामरूप के जो भास्कर वर्मन थे उनके, उनके, उनसे भी यहाँ पर हर्षवर्धन को सपोर्ट मिलता है और इवेंचुअली फिर वो लोग शशांक को हराते हैं। तो बेसिकली दिवाकर गुप्ता का सपोर्ट तो मिला, लेकिन हर्षवर्धन को साथ में इफ यू विल सी कि यहाँ पर उनको भास्कर वर्मन का भी सपोर्ट मिलता है, भास्कर वर्मन, ठीक है, इनका सपोर्ट मिला कहाँ का, ऑफ कामरूप के राजा थे ये, and they together jointly defeated Shashank, ठीक है। तो इतनी चीजें जो है वो दोस्तों आपको नोट कर लेनी है, राइट। चलिए ऑल राइट, तो I hope everything is now more and less clear. एक बार चलिए अब यहाँ पर हम लोग चैप्टर को डिस्कस कर लेते हैं। लेट अस सी यहाँ पर क्या-क्या लिखा हुआ है। इतना ही है इस चैप्टर में दोस्तों, और ज्यादा कुछ है नहीं, ठीक है। चलिए एक बार देखते हैं। देखिए, Guptas ruled over north and western India for about 160 years, 160 सालों तक लगभग जो है गुप्ताज जो है वो यहाँ पर रूल करते हैं, ये मैंने आपको बता दिया। और मैंने बताया कि जब गुप्ता एम्पायर डिक्लाइन होते हैं तो जो नॉर्थ इंडिया है वो स्प्लिट हो जाता है सेवरल किंगडम्स में, ठीक है। ये सब चीजें हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, यस और नो। फिर आप देखिए आगे क्या, about half a dozen feudatories control north north and western India. मैंने कहा ना फ्यूडेटरीज काफी स्ट्रांग होने लगते हैं, तो बेसिकली कम से कम आधे दर्जन फ्यूडेटरीज ऐसे मतलब होते हैं जो नॉर्थ इंडिया में रूल कर रहे होते हैं, right. And then white Huns, मतलब हुण, यहाँ पर हुणा भी आ गए, और हुण जो है वो यहाँ पर रहता है ना कश्मीर का एरिया, पंजाब का एरिया, और जो वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया है उसको यहाँ पर हुण भी जो है वो रूल करने लगे। फाइव रीजनल, मैंने बताया ना five regional, five regional states यहाँ पर, अ, आती हैं, तो वो फाइव रीजनल स्टेट्स में यहाँ पर हुण भी एक हो जाते हैं। अब ये सब चीजें वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, मैं ज्यादा इसमें फिर से नहीं जाऊंगा वरना रिपीटिशन हो जाएगा। हर्षवर्धन का रूल जो है वो यहाँ लिखा हुआ है 606 एडी में जो बैठते हैं तो उसको हर्ष एरा कहा जाता है। थानेश्वर से वो रूल करना शुरू करते हैं फ्रॉम हरियाणा, है ना। And then he extended his authority over the other feudatories. अब जैसे मैंने बताया अदर जो फ्यूडेटरीज थे उनके ऊपर वो कब्जा करना शुरू करते हैं, एक्सपेंशन शुरू करते हैं, एंड कन्नौज को फिर वो अपनी राजधानी यहाँ बना लेते हैं। अब ये पूरी कहानी जो है मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ बताई है। एक्सकेवेशंस हुए हैं कहां पर, हर्ष का टीला पे, ठीक है, यहाँ एक्सकेवेशंस हुए हैं, ये थानेश्वर में है, वहां पर हमें कुछ सम ब्रिक बिल्डिंग्स देखने को मिली हैं, ठीक है, but they are not confirm to a part of a palace. हम ये नहीं कह सकते हैं कि वो एक कोई महल का पार्ट होगा, लेकिन हाँ हमने वहां को जब एक्सकेवेशंस की खुदाई करी, ठीक है, उसको हम लोग हर्ष का टीला कहते हैं, वहां पर हमें कुछ ब्रिक बिल्डिंग्स देखने को मिली हुई हैं। क्लियर है। Now geographical advantage of Kannauj, मैंने आपको इसमें बताया तीन रीजंस थे, तीन यहां पर रीजंस हैं या फिर तीन फायदे हैं जो एडवांटेजेस हैं, यहाँ तो मैं कह सकता हूँ थ्री एडवांटेजेस जो कन्नौज को मिलते हैं। क्यों कन्नौज प्रोमिनेंस में आया वो मैंने आपको ऑलरेडी ओरली डिस्कस किया, दो मैंने पॉइंट लिख दिए थे। एक तो मैंने बताया कि पाटलिपुत्रा का जो प्रेजेंस था वो खत्म हो रहा था, पाटलिपुत्रा का जो इंपॉर्टेंस था, नॉट प्रेजेंस, इंपॉर्टेंस यहाँ पर खत्म हो रहा था, उनका प्रोमिनेंस यहाँ पर क्या डिक्लाइन हो रहा था। क्यों? क्योंकि ट्रेड डिक्लाइन हो रहा था। क्यों? क्योंकि मनी की स्कारसिटी थी। जैसे मैंने बताया ना कि भाई जो अगर आप देखोगे कि, अ, करेंसी का इस्तेमाल जो है, कॉइन्स, वो कम हो रहे थे, एंड इनफैक्ट जो लैंड ग्रांट्स थी वो ज्यादा यहाँ पर बढ़ रही थी, है ना, जिसकी वजह से क्या हुआ, लोग कर, मतलब सैलरी दे रहे हैं तो लैंड ग्रांट्स दे रहे हैं, फ्यूडिटरीज इंक्रीज हो रहे हैं, तो ये सब प्रॉब्लम्स जो है वो गुप्ता के टाइम में शुरू हुई। अब दूसरा रीजन क्या है, कन्नौज जो है नंबर टू, नंबर टू कन्नौज को क्या फायदा था, एडवांटेज क्या था। दूसरा, वो मिडल ऑफ दी दोआब के बीच में है, मैंने बताया ना, अब दोआब के बीच में है तो एक तो फर्टाइल है, ठीक है ना, एक तो ये है कि उसके बाद फर्टिलिटी है, दूसरा इट इज इजी कि वो ईस्टर्न विंग्स और वहां से बैठ के ईस्टर्न साइड और वेस्टर्न साइड दोनों आप फैल सकते हो, दोनों एक्सपैंड कर सकते हो, ठीक है, वाटर और लैंड के थ्रू, दोनों के थ्रू। और तीसरा रीजन यहां पर फोर्टिफाइबल, तीसरा रीजन क्या था कि आप इसको फोर्टिफाई कर सकते हो, किलाबंदी इसकी आराम से कर सकते थे, ठीक है। उसके बाद हर्ष का अंपायर जब शुरू होता है तो हर्षवर्धन को एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिए, मैंने नहीं लिखवाया, वो ये था कि इनको last great Hindu rule emperor of India कहा जाता है, ठीक है। अब इनकी अथॉरिटी जो है वो लिमिटेड थी नॉर्थ इंडिया तक, कश्मीर हटा दीजिए, एक्सक्लूडिंग कश्मीर। क्यों साउथ इंडिया में क्यों नहीं? क्योंकि मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी कि इनकी लड़ाई जो है हर्षवर्धन की वो पुलकेशन टू से हुई थी, और पुलकेशन टू में उनको नर्मदा के नर्मदा से के किनारे जो है हरा दिया, और नर्मदा जो है बाउंड्री बन गई थी हर्षवर्धन और पुलकेशन टू के बीच में, ठीक है। अब हर्ष का डायरेक्ट कंट्रोल जो है वो राजस्थान, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार और उड़ीसा की तरफ था, यानी ईस्ट वेस्ट एक्सटेंशन खूब था, लेकिन नीचे नहीं था, साउथ में नहीं था, ठीक है। Harsh, Harsha's sphere influence went beyond his direct control. जो एरिया, ये तो बता दिया, ये तो डायरेक्ट कंट्रोल वाले एरियाज हैं जहां हर्ष सीधे सीधे रूल कर रहा था, लेकिन बहुत सारे ऐसे एरिया थे जो इनडायरेक्टली हर्षवर्धन के अंदर थे, जैसे with the peripheral states acknowledged his sovereignty, यानी कि इन्हीं एरियाज जो उनके डायरेक्टली कंट्रोल्ड एरियाज थे उन्हीं के अगल बगल वाले एरियाज कुछ ऐसे थे जहां पर हर्ष का थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस रहा होगा, जिसकी वजह से वो लोग हर्ष, हर्षवर्धन की सोवरेनिटी को या सोवरेनिटी को मानते थे, ठीक है। तो ये एक चीज हो गया। देन राइट, हर्षवर्धन के बारे में हमको और चीजें कैसे पता चलती हैं? बाणभट्ट के हर्षचरित्रा के द्वारा, ठीक है ना। हर्षचरित्रा लिखी थी बाणभट्ट में, हमें उनके थ्रू पता चलता है। और उसके अलावा ह्यून सांग के यहाँ पर जो उनके अकाउंट्स थे वो अकाउंट्स हमको बताते हैं हर्षवर्धन के बारे में। तो चाइनीज पिलग्रिम थे ह्यून सांग, ठीक है, जैसे फाहे आए थे कभी, वो भी चाइनीज ट्रैवलर थे। यहाँ पर वैसे देखिए ह्यून सांग थे या ह्यून सांग, वो अपने अकाउंट्स में इस बात का मेंशन करते हैं, है ना। वो पंद्रह साल जो है वो इंडिया में रहते हैं, fifteen years in India in the seventh century, provide additional insights about the about Harshvardhan. Clear है? अभी देखना आप, यही ह्यून सांग जो है ना वो चालुक्य के किंगडम में पहुंच जाएंगे जब उनको पता चलेगा अरे यहां पर तो पुलकेशन टू का बड़ा अच्छा राज है तो वो पुलकेशन टू के चले जाएँगे। मतलब पहले वो कहीं और थे, फिर कहीं और आ गए, फिर उनको पता चला अच्छा ये भी है, तो उनके पास पहुँच गए। तो भाई साहब ऐसे ही जो है वो चलते चले जा रहे थे ह्यूनसांग। Now challenges and oppositions. अब देखिए हर्षवर्धन जो है वो एक faced opposition from the Shaivite king Shashanka of Gaur, ठीक है। तो ये शशांक ऑफ गौड़ जो थे उनसे उनका अपोजिशन मिला, मैंने आपको बताया भी, पूरी कहानी बता दी। शशांक की डेथ होती है 1619 में, राइट। वहाँ से इसकी जो हॉस्टिलिटी थी गौड़ और था इसकी वर्धान डायनेस्टी की, वो यहाँ पर खत्म हो जाती है। Harsha southward march was halted. Harsha का जो साउथवर्ड मार्च था, जब नीचे साउथ का एक्सपीडिशन करना चाह रहा था तो वो नहीं कर पाया। क्यों? क्योंकि यहीं पर आपको देखने को क्या मिलेगा, यहीं पर जो है वो लड़ाई हो जाती है। ये देखिए पूरा एसेट बाउंड्री बनी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है नर्मदा रिवर थी और इसी नर्मदा रिवर के अराउंड बाउंड्री जो है वो बन गई। तो चालुक्य का जो किंग थे पुलकेशन टू, ठीक है, king Pulakeshin at the Narmada river who ruled over the parts of Karnataka and Maharashtra with his capital at Badami. तो चालुक्य किंग जो है वो उनको यहाँ पर हरा देते हैं। क्लियर? I think यहाँ पर ये बात आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, <clears throat> ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इनके हम एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं। मैंने आपको वैसे एक लाइन में बता दिया कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बहुत डिसेंट्रलाइज था, ठीक है ना। यही वर्ड काफी है, डिसेंट्रलाइज एडमिनिस्ट्रेशन था, यही वर्ड काफी है पूरा क्रक्स करने के लिए। चलिए एक बार देख लेते हैं क्या-क्या चीजें यहाँ पर एनसीईआरटी में मेंशन्ड है। देखिए अब जैसे मैंने बताया कि बहुत ज्यादा फ्यूडलिज्म बढ़ने लग गया था, है ना, तो ये चीज यहाँ मेंशन की है। हर्षा's एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो लगभग लगभग वही मॉडल फॉलो कर रहा था जो गुप्ता के टाइम में था। और गुप्ता के टाइम में क्या था? डिसेंट्रलाइजेशन। गुप्ता के टाइम में क्या था? फ्यूडेटरीज को लैंड दे देना। तो यहाँ पर वही हो रहा था, had become more and more feudal and ऊपर से डिसेंट्रलाइज भी यहाँ पर हो गया था, ठीक है। तो ये पॉइंट मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस कर दिया एडमिनिस्ट्रेशन में नंबर वन पॉइंट। दूसरा, मिनिस्टर्स एंड हाई ऑफिसर्स जो थे ऑफ the state, उनको लैंड एंडोमेंट्स मिलते थे, है ना, यानी कि उनको जमीनें दी जा रही थी, ठीक है, उनको क्या जमीनें दी जा रही थी। और यही चीज क्या शो कर रहा है, this is reflecting the beginning of the feudal practices during the Harsha's reign. Number two point मैंने आपको दोनों क्रक्स कर दिए। पहला पॉइंट जो हो गया वो आपके डिसेंट्रलाइजेशन को लेकर बात कर रहा है, और दूसरा जो पॉइंट हो गया वो आपके फ्यूडलिज्म को लेकर बात कर रहा है, है ना। मैंने आपको दोनों ही चीजें अभी तक ऑलरेडी एक एक लाइन में लिखा दी है, जैसे आप यहां पर देख रहे हैं ये लिखा दिया मैंने आपको डिसेंट्रलाइज, डिसेंट्रलाइजेशन, और मैंने आपको ऑलरेडी यहां पर ये पॉइंट बता दिया। ये देखिए, ये देखिए फ्यूडेटरीज बढ़ रहे थे, डिसेंट्रलाइजेशन बढ़ रहा था, ठीक है। ये एडमिनिस्ट्रेशन का ही तरीका मैंने आपको यहां पर बताया, ठीक है। इसके अलावा number three again the same चीज है, सेम चीज क्या है, लैंड ग्रांट्स जो है वो क्या हो रही थी, continue to be made to the priest, priest को आप लैंड ग्रांट्स दे रहे हैं, recognition of the service to the states. तो बेसिकली In recognition of the service to the states. तो बेसिकली लैंड ग्रांट्स जो किसको दी जा रही है, किसको जमीनें दी जा रही हैं, वो कंटिन्यू हुई प्रीस्ट को देने में। और प्रीस्ट क्या कर रहे थे, प्रीस्ट इन रिटर्न उनको रिकॉग्नाइज कर रहे थे कि हाँ भाई ये राजा है, और राजा क्या कर रहे थे, उनको जमीन दे रहे थे, ठीक है। ये चीज यहाँ पर चल रही है। So practice of rewarding and paying officers with land grants began under Harsha. तो जो प्रैक्टिस है क्या कि भैया रिवॉर्ड कर रहे हैं या फिर जो ऑफिसर्स हैं उनको पे कर रहे हैं, किससे, लैंड ग्रांट्स दे देकर, ठीक है। ये चीज जो है Harsha के पीरियड में शुरू हो जाती है, possibly contributing to the limited issuance of coins during his rule. तो एक बात ये क्लियर हो जाती है कि हाँ जो रूल था Harsha के टाइम पे वहां पर कॉइन्स और कम हो गए। क्यों? क्योंकि आप जो पेमेंट कर भी रहे हो, जो आप पैसे दे भी रहे हो, वो आप लैंड ग्रांट्स के रूप में दे देते हो, आप जमीनें दे देते रहो, भैया जमीनें ले जाओ, क्या मतलब है। इस तरह से यहां पर लैंड ग्रांट्स चल रहा था, ठीक है। Then अब ये सब चीजें हम लोग डिटेल से यहाँ पर ऑलरेडी बात कर चुके हैं, फिर से वही चीज रिपीटर है, रिपीटेड है कि हर जो है वो लैंड ग्रांट जब देता था ऑफिसर्स को, जमीनें देते थे ऑफिसर्स को, तो वो देते थे थ्रू चार्टर्स, ठीक है ना, थ्रू चार्टर्स, जिसमें आपको कंसेशंस देखने को मिलते थे, which provided similar concessions to the priest as earlier grants. तो बेसिकली हर्ष के टाइम पे जो जमीनें दी गई वो चार्टर्स के थ्रू दी गई। चार्टर क्या हो गया, कागज का टुकड़ा है, उसमें कुछ कुछ कंडीशंस लिखी हैं, तो उन चार्टर्स के अंदर आपको सिमिलर टाइप की कंसेशंस देखने को मिलते थे जो प्रीस्ट को यहां पर दिया जाता था। ऐसा भी रिपोर्ट किया गया कि हर्ष के पास एक बहुत ही इंप्रेसिव आर्मी थी, ठीक है, इंक्लूडिंग एक लाख हॉर्सेस एंड साठ हजार एलिफेंट्स, ठीक है। This army size was notably larger than that of the Mauryas. Mauryas से भी ज्यादा बड़ी यहां पर ये जो सेना है वो यहां पर ऐसा बताया गया हर्षवर्धन पे थी, who ruled a significant part of India, suggesting that Harsha mobilized the support of his feudatories during the war time. तो बेसिकली यहां पर ये शो क्या कर रहा है, मौर्य से बड़ा यहां पर उनके पास आर्मी दिखाया जा रहा है, एक लाख यहां पर बोले जा रहे हैं घुड़सवार घोड़े हैं, है ना, साठ हजार हाथी हैं, सोचिए इतना बड़ा यहां पर आर्मी बताई जा रही है, ठीक है। तो ये क्या शो कर रहा है कि ऐसा नहीं है कि भैया सब इन्हीं के रहे होंगे, ऐसा नहीं कह रहे हैं कि सब इन्हीं के रहे होंगे, सोचने वाली बात है कि सब इनके नहीं हो सकते। ऐसा रहा होगा कि भैया हर्ष का यहां पर मान लीजिए टेरिटरी है, हर्ष की ये टेरिटरी है, तो हर्ष क्या कर रहे होंगे कि ये इनका फ्यूडिटरी होंगे एफ वन, यहाँ पर इनके फ्यूडिटरी है एफ टू, ये एक फ्यूडिटरी है एफ थ्री, यहाँ पर एक फ्यूडिटरी है एफ फोर, यहाँ पर एक फ्यूडिटरी है एफ फाइव हर्ष के। तो हर्ष क्या करते थे वॉर टाइम में इन सबसे क्या करते थे, वॉर टाइम में इन सबसे हर्ष क्या करता था, आर्मी ले लेते होंगे, ठीक है ना, इनका सपोर्ट मिलता होगा, तो इनकी भी सेना, इनकी भी सेना, इनकी भी सेना मिला मिला के ऐसा माना जा रहा होगा कि हर्ष का इतना बड़ा यहाँ पर ही कलेक्शन घोड़ों का हो जाता होगा, इतने बड़े कलेक्शन जो है वो हाथियों का हो जाता होगा। तो वही चीज बोल रहा है कि this army size was notably larger than that of the Mauryas, right, who ruled a significant part of India, suggesting that Harsha mobilized the support of its feudatories during war time. War time में, लड़ाई के टाइम पे, जंग के टाइम पे हर्ष जो है वो अपने फ्यूडेटरीज का सपोर्ट यहां पर लेते होंगे।
चलिए अब रेवेन्यू एलोकेशन का क्या तरीका था, यानी कि कैसे जो पैसा क-, आया है एक अपने किंगडम के अंदर, है ना, हमारे साम्राज्य में जो एक पैसा आया, रेवेन्यू जो आया, उसको कैसे खर्च किया जाएगा, उसका एलोकेशन क्या होगा, वो चार पार्ट्स में खर्च होता था। पहला पोर्शन जो होता था वो राजा के एक्सपेंसेस होते थे, एक तो वो चीज हो गया। दूसरा जो स्कॉलर्स थे उसके टाइम पे उनके लिए कुछ खर्चा यहाँ पर होता था। उसके अलावा यहाँ पर जो ऑफिशियल्स थे उनको यहाँ पर एंडोमेंट्स, उनको यहाँ पर ग्रांट करना, ये सब चीजों का खर्चा होता था। और चौथा रिलीजियस पर्पस के लिए यहाँ पर जो है अशोक, हर्षवर्धन जो है वो खर्चा करते थे। तो रिलीजियस पर्पस में बेसिकली वही आ गया कि यहाँ पर असेंबलीज करवाई गई थी, असेंबलीज में यहाँ पर खर्चा जो है वो हुआ करता होगा। ये मैंने आपको डिस्कस यहाँ पर कर दिया। तो चाइनीज जो पिलग्रिम थे ह्यून सांग, ह्यून सांग जो है वो इस बात का रिपोर्ट करते हैं कि Harsha के किंगडम पे, Harsha के टाइम पे जो उनका रेवेन्यू था वो चार पार्ट्स में यहाँ पर डिवाइड होता था और वो चार पार्ट्स आपके सामने यहाँ पर हो गए। अब लॉ एंड ऑर्डर की बात करेंगे तो लॉ एंड ऑर्डर बहुत बढ़िया मेंटेन किया जाता था हर्षवर्धन के टाइम पे, ऐसा नहीं है, ठीक है, यहाँ पर नॉट वेल मेंटेन्ड। क्यों? क्योंकि अब वही बात है ना कि आप समझ सकते हो क्यों, क्योंकि ह्यून सांग जब भारत यहाँ पर आए थे, हर्षवर्धन के टेरिटरी में, हर्षवर्धन के किंगडम में आए, तो एक बार ह्यून सांग की ही कपड़े चोरी हो गए, ही वॉज हिमसेल्फ रॉब्ड। तो भैया एक बार किसी इंसान ने देख लिया कि हाँ मेरे कपड़े चोरी हो गए, तो उसने डिक्लेयर कर दिया कि भैया यहाँ पर क्या, यहाँ पर बहुत, अ, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन नहीं है। होता है ना कभी-कभी हमारे साथ कोई एक चीज हो जाती है तो हम उसको जनरलाइज कर देते हैं, अरे भैया बहुत बेकार है। हम एक बार गए, अरे वहाँ बिजली नहीं आई दिन भर, तो भैया दिन भर वहाँ बिजली नहीं आती है। कभी एक दिन ऐसा हो गया, फूक गया होगा ट्रांसफार्मर, पर हम उसको जनरलाइज कर देते हैं भैया उस शहर में तो बिजली ही नहीं आती है। तो माइट बी यहाँ पर Hiuen Tsang noted that law and order जो है was not well maintain in the Harsha's time. Hiuen Tsang himself was robbed, खुद भी यहाँ पर उनको चोरी हो गई उनके, उनके बिलोंगिंग्स की, ठीक है। Despite the presence of laws with severe punishment, severe punishment होने के बाद भी यहाँ पर जो है इस तरह की चीजें जो है, इस तरह की क्राइम्स जो है वो देखने को मिल रहे थे। रॉबरी को एक बहुत ही सीरियस ऑफेंस माना जाता था, है ना, akin to treason and right hand of the robber was amputated as punishment. और अगर आपने यहाँ पर चोरी करी, रॉबरी करी, तो भैया आपका जो दायां हाथ है ना, रॉबरी, राइट हैंड, वो एकदम आपका काट दिया जाएगा, ठीक है। Under Buddhist influence the severity of punishment may have been mitigated. हो सकता हो बुद्धिस्ट के इन्फ्लुएंस में, भाई ऑब्वियसली बात है बुद्धिस्ट को, बुद्धिस्ट का इन्फ्लुएंस काफी ज्यादा आ गया था हर्ष के ऊपर, तो हो सकता हो पनिशमेंट को मिटिगेट या फिर कम कर दिया जाता हो। And life imprisonment could be imposed on the criminals. तो भैया उनको ऐसा ना करके भैया कि हाँ उनका हाथ काट देंगे, उसकी जगह उनको पूरा लाइफ इंप्रिजनमेंट करने को बोल दिया जाता था। तो इस प्रकार की चीजें जो है वो यहाँ पर हो रही होंगी। अब डिप्लोमेटिक रिलेशंस की बात करेंगे तो हर्ष के टाइम पे जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस थे वो चाइना के साथ, अ, diplomatic relations in China with, with the Tang empire. Now see, अब डिप्लोमेटिक रिलेशंस हर्ष ने कैसे बना के रखे थे, जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, number one, sent a Brahmana to China as an ambassador. Number one, three ambassador भेजे गए थे टू इंडिया। नाउ यहां पर ह्यून वांग, वांग हुन से came to India in 647।
B, uh, CE. In 670 CE, Itsing visited also talk about Harsha. तो इत्सिंग जब विजिट करते हैं वो भी हर्ष के बारे में यहाँ पर बात जो है वो करते थे। तो डिप्लोमेटिक रिलेशंस यहाँ पर हर्ष के टाइम पे थे, वो यहाँ बता रहे हैं कि भैया देखिए इत्सिंग जो है वो भी विजिट करते हैं, ठीक है। देन बताया Wang Hyun Singh, he also came to India, यही पता चलता है हमको। तीन एम्बेसडर्स सेंट टू इंडिया भेजे गए थे, ठीक है, and sent Brahman to China as an ambassador, यहाँ पर इन्होंने भेजे ब्राह्मण, ठीक है, Brahmana to China as an ambassador. But by the, by then Harsha passed away, फिर तब तक हर्ष जो है उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर इस जब ये आते हैं उसके बाद उनकी डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर मतलब ये है कि कुल मिला के, अ, हर्ष के बाद भी जो लोग यहाँ पर विजिट करते हैं वो भी हर्ष के बारे में यहाँ बात कर रहे थे। तो हर्ष ने एक डिप्लोमेटिक रिलेशन जो है वो बना के रखा था अदर कंट्रीज के साथ, स्पेशली यहाँ पर चाइना के साथ देखने को मिलता है, ठीक है। अब ह्यून सांग की जर्नी को हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, ह्यून सांग क्या क्या बोलेंगे। ह्यून सांग अ चाइनीज पिलग्रिम, वो चाइना को, चाइना से चलते हैं 629 एडी में, वो ट्रैवल करते हैं इंडिया की तरफ। He visited India to study at the Buddhist university. आपको पता है नालंदा जो है बिहार में, वो एक बहुत ही बड़ा बुद्धिस्ट सेंटर बन चुका था और यहाँ पर वो पढ़ाई करने के लिए आते हैं, ठीक है। And Hiuen Tsang stayed in India for many years and return to China in 645। 645 AD में चाइना को वापस जाते हैं, तो 629 एडी में चलते हैं वो चाइना से, ठीक है। और फिर उसके बाद वो जब इंडिया आते हैं तो इंडिया में यहाँ पर वो, अ, कई साल रह जाते हैं, ठीक है ना, कई साल यहाँ तक रह जाते हैं, 15 ईयर्स अप्रॉक्सीमेटली, और वो चाइना वापस जाते हैं 645 एडी में। क्लियर है। Now influence on Harsha, Harsha पे क्या इन्फ्लुएंस पड़ता है? जैसे मैंने आपको बताया कि ह्यून सांग का काफी एक सिग्निफिकेंट इंपैक्ट था जो Harsha के रेन पे देखने को मिलता है। क्या Harsha became a strong supporter of Buddhism, Buddhism का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्टर वो यहाँ पर बन जाते हैं under Hiuen Tsang influence. Hiuen Tsang provided a vivid accounts of Harsha's court and life. अब हर्ष के की जिंदगी के बारे में, उनके कोर्ट के बारे में यहाँ पर ह्यून सांग ने काफी ज्यादा विविड अकाउंट्स यानी कि बहुत डिटेल में अकाउंट्स यहाँ पर दिए हैं। His account is considered richer, उनका अकाउंट ह्यून सांग का काफी रिच माना जाता है एंड ऊपर से मोर रिलायबल माना जाता है देन दैट ऑफ फाहे। फाहे जो आए थे उनके अकाउंट से, फाहे ऑब्वियसली आप बताइए किसके टाइम में आए थे, ये आप लोगों से कमेंट बॉक्स में आंसर पूछना चाहता हूँ। Fahien visited India during the time of which ruler, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर जो अकाउंट था ह्यून सांग का उसको ज्यादा रिच और रिलायबल माना जाता है in comparison to the accounts of Fahien, ठीक है। Next now state of, now state of cities, cities का क्या हाल हुआ? Hiuen Tsang's observation indicate that Pataliputra and Vaishali were in state of decline. अब मैंने आपको बताया पाटलिपुत्र और वैशाली डिक्लाइन हो रहा है, कन्नौज ऊपर आ रहा है, ठीक है। In contrast Prayag and Kannauj ये दोआब के रीजन में थे और ये गेन कर रहे थे इंपॉर्टेंस, है ना। और देखिए यहाँ पर आप कन्नौज और प्रयाग के अंदर ही आपको असेंबलीज भी देखने को यहाँ पर मिलती है। Socio economic differentiation, now see Brahmanas and Kshatriyas were reported to lead simple lives. अब वही देखिए जो सोसाइटी का क्या हिसाब किताब था, सोशियो इकोनॉमिक डिफरेंसेस। तो पहले तो हम बात कर रहे हैं ब्राह्मणा और क्षत्रियाज की, राइट। तो ये टॉप टू वाले जो वर्ण हो गए, Brahmanas and Kshatriyas were reported to lead simple life. अब वो एकदम सिंपल लाइफ बता रहे हैं, while nobles and priest led luxurious life. लेकिन जो यहाँ पर नोबल्स हैं, जो यहाँ पर प्रीस्ट हैं, वो बड़ी लग्जूरियस लाइफ यहाँ बता रहे हैं। आप देख रहे हो ठीक है, क्यों? क्योंकि एक तो लैंड ग्रांट्स भी हो रहे हैं इनको। लैंड ग्रांट्स जो होते थे क्या होता था भाई, लैंड ग्रांट्स अगर हो रहे हैं तो लैंड ग्रांट्स का क्या मतलब था कि भैया एक जमीन जो है आपको दे दी, अब उस पर एग्रीकल्चर कराना आपका काम है, है ना, कुछ भी चीज मतलब सारे राइट्स जो है वो लैंड ग्रांट्स जो करने में सारे राइट्स भी जो है वो दे दिए जाते थे। ठीक है, सारे राइट्स मतलब इकोनॉमिक राइट्स सारे दे दिए गए। आप एग्रीकल्चर कराओ, पैसा कमाओ, अपना बढ़िया एकदम सेट करो जिंदगी अपनी। This suggested differentiation within the ranks of the two higher varnas. अब देखिए दो हायर वर्ण के अंदर भी डिफरेंशिएशन देखने को मिल रहा है, है ना। कैसे? ब्राह्मणास एंड क्षत्रियास ये सिंपल लाइफ जी रहे हैं, ठीक है, लेकिन वहीं पर priest they are living a luxurious life. तो as you can see this suggested differentiation within the ranks, ranks के अंदर भी डिफरेंशिएशन था of the two higher varnas, possibly with the majority engaging in the agriculture. ठीक है, मेजॉरिटी एग्रीकल्चर में डील कर रहा है। Hiuen Tsang documented the presence of untouchables. उन्होंने कहा भैया अनटचेबल्स भी हैं यहाँ पर, such as scavengers, such as executioners who lived outside the villages. तो यहाँ पर बोला गया कि जो, जो अनटचेबल्स थे वो गांव के बाहर रहते थे और जब वो उनको गांव के अंदर आना होता था तो उनको किसी तरह का सिग्नल या फिर इंडिकेशन देना पड़ता था कि हम आ रहे हैं, और जब वो आते थे तो अनटचेबल्स तो सारे रास्ते को खाली कर दिया जाता था, क्योंकि अनटचेबल्स को बड़ा इम्प्योर माना जाता था, पॉल्यूटेड माना जाता था। ठीक है, these untouchables consumed what? Garlic and onion. ठीक है, वो गार्लिक और अनियन खाते थे and announced their entry into the town. जब वो टाउन्स में एंटर कर रहे हैं तो उनको अपनी एंट्री को अनाउंस करना पड़ेगा बहुत तेज चिल्ला के, शाउट करके, ताकि बाकी लोग जो है वो हट जाएं और उनसे डिस्टेंस बना लें। ठीक है, क्योंकि इनको बड़ा पॉल्यूटेड वहां पर माना जाता था। Right now let us see Buddhism and Nalanda. Now see, in the time of Chinese pilgrim there were 18 sects within Buddhism. जब Chinese pilgrim, in the time of Chinese pilgrim, उस वक्त 18 सेक्ट्स थे बुद्धिज्म के अंदर। ओल्डेस्ट बुद्धिस्ट सेंटर जो है ये डिक्लाइन कर रहे थे, वेर इन डिक्लाइन। ठीक है, Nalanda famous centre of Buddhism had great Buddhist university catering to Buddhist monk. पता है हमको कि नालंदा में एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है और वहां पर बुद्धिस्ट सेंटर वो बन चुका है। The university had as many as 10,000 students. अब 10,000 स्टूडेंट्स वहां पर पढ़ रहे थे। ठीक है, all monks who were taught Buddhist philosophy in the Mahayana school. ध्यान रखिएगा जो आपको मैं स्टार्टिंग में बता रहा था। The complex of Nalanda buildings were constructed and renovated over 700 years starting from the 5th century. तो ऐसा नहीं होगा कि 10,000 स्टूडेंट्स एक बार में पढ़ रहे हो, पहले कुछ 3,000 बच्चे पढ़ रहे थे, उसके बाद over the period of time इसका कंस्ट्रक्शन और कराया गया और बड़ी यूनिवर्सिटी बनाई गई, तब वहां पर इतने लोग यहाँ पर आके यहाँ पर पढ़ पा रहे थे। ठीक है, अब then tolerant religious policy, now see tolerant religious policy. Harsha initially क्या थे? शैविज्म, मैंने आपको बताया, he was a Shaivite. ठीक है, वो मैंने आपको क्लियर किया, but later became a strong patron of Buddhism. बाद में वो बुद्धिज्म को पैट्रन करने लगे। ये मैंने आपको लाइन स्टार्टिंग में लिखा दी। ठीक है, अगर आपको याद हो, ये देखिए यहाँ पर मैंने आपको स्टार्टिंग में ही ये लाइन लिखवा दी थी। प्लीज सी दिस पॉइंट, कहाँ लिखवाया था मैंने? ये लिखवाया है, ये देखिए। ठीक है, ये प्लीज करेक्ट दिस, शैवाइट, इसकी स्पेलिंग ठीक कर लेते हैं।
ठीक है, एनीवे स्पेलिंग देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है, ये मैं लिखवा चुका हूँ। पहले शैवाइट थे, बाद में बुद्धिज्म हो गए, वो भी कौन से, हीनयान बुद्धिज्म हो गए, ठीक है। बाद में जब ह्यूनसांग आए तो महायान बुद्धिज्म की बात करने लग गए यहाँ पर ये, ठीक है ना। इस तरह से यहाँ चीजें जो है मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ। ऑल राइट, तो देखिए हर्ष इनिशियली फॉलोड शैविज्म और बाद में वो स्ट्रॉन्ग पैटर्न हो गए बुद्धिज्म के। He convened a grand assembly at Kannauj. अब एक ग्रैंड असेंबली भी होती है कन्नौज में, एक होती है कहां पर, प्रयाग में। बताया मैंने आपको, to promote what, to promote the Mahayana Buddhism, जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि पहले तो हीनयान, बाद में वो महायान बुद्धिज्म की यहाँ पर बात वो करने लग गए थे, ठीक है। Attended by various rulers and thousands of priest, बहुत सारे स्कॉलर्स यहाँ पर जो है वो डिफरेंट डिफरेंट सेक्ट्स के जो है वो उसको विजिट करते हैं। जैसा मैंने बताया ना कि ह्यूनसांग जब शुरू करते हैं तो बोलते हैं कि ठीक है भैया आप लोग बोलिए। अब असेंबली होती है कन्नौज में, ठीक है, कन्नौज की असेंबली की बात हो रही है। ग्रैंड असेंबली होती है पहले कन्नौज में, included Hiuen Tsang, the ruler of Kamrup भी इसमें यहाँ पर होते हैं, ठीक है, एंड किंग्स फ्रॉम 20 कंट्रीज। इतने सारे लोग जो है यहाँ पर आते हैं इस पर्टिकुलर असेंबली के अंदर। Massive tower in the with a golden Buddha statue was built for the occasion. इस ओकेजन के लिए एक बहुत बड़ा Buddha statue, golden Buddha statue का एक मैसिव टावर यहाँ पर बनाया जाता है। ह्यूनसांग ने डिस्कशंस को स्टार्ट किया on Mahayana Buddhism and face no challenges for 5 days. 5 दिन तक तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन पहले ही बोल दिया था ह्यूनसांग ने कि किसी को मेरी बात से आपत्ति हो तो डिस्कशन में हाथ खड़ा करके पूछ ले मुझसे, डिस्कशन कर ले। There was an attempt to assassinate Harsha, Harsha को असैसिनेट करने की या मारने की यहाँ पर कोशिश की गई, and he reacted by banishing and executing some Brahmans. तो भैया यहाँ पर हर्ष का ये समझ में आ रहा है किस तरह से वो बुद्धिज्म की तरफ इंक्लाइंड हो गए थे कि उन्होंने भैया यहाँ पर बहुत सारे ब्राह्मणों को एग्जीक्यूट कर दिया, बैनिश कर दिया, इस तरह की चीजें जो है यहाँ पर हो गई, राइट ना। प्रयाग असेंबली, तो कन्नौज वाली असेंबली तो यहाँ पर डिस्कस हो गई, कन्नौज वाली असेंबली हो गई। दूसरी असेंबली होती है प-, प्रयाग में। Harsha held another great grand assembly, वो कहां पर हुई, प्रयाग में। और यहाँ पर भी आप बहुत सारे प्रिंसेस जो हैं वो आते हैं, मिनिस्टर्स आते हैं। बुद्धाज इमेज वाज वर्शिप्ड, अब देख रहे हो बुद्धा की इमेज, इमेज वर्शिप यहाँ होने लगी, and discourses were given by Hiuen Tsang. आप समझ रहे हो, देखो इमेज वर्शिप शुरू हो गई यहाँ पर। Harsha made significant charitable donations, Harsha ने बहुत चैरिटेबल डोनेशंस की और ऐसा भी कहा जाता है कि भैया उन्होंने सब कुछ दे दिया था, अपना भी सब कुछ दे दिया, give away, giving away almost everything except his personal clothing. अब पर्सनल क्लोथिंग छोड़ के बाकी सब कुछ उन्होंने दान कर दिया, ऐसा भी यहाँ पर देखने को मिला है। At the end of the assembly Harsha ने यह भी चीज यहाँ पर कर दी थी। हर्ष का के लिटरेरी कॉन्ट्रीब्यूशंस की बात करेंगे तो सबको पता है, ये तीन प्ले के मैंने बारे में आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया। तीन प्ले यहाँ पर उन्होंने लिखे थे, इंक्लूडिंग प्रियदर्शिका, रत्नावली एंड नागानंद। तीन प्ले या तीन ड्रामास जो है वो इसके कॉन्ट्रीब्यूशन में आ गए। प्रैक्टिस ऑफ, अब देखिए वही बात है जो मैं आपको बोल रहा था, पढ़ लेते हैं फिर समझ में आएगा। देखिए क्या लिखा हुआ है, the practice of attributing various achievements including literary works to a king to enhance his image was common in ancient and medieval India. Ancient and medieval India में ये बात बड़ी कॉमन थी क्या कि किंग की इमेज को, किंग की इमेज को इनहांस करने के लिए ऐसा बोला जाता था कि भैया ये काम जो है वो किंग ने किया है, तो एट्रीब्यूट कर देते थे किंग को, लेकिन करता कोई और था, ठीक है ना, ये समझ में आ गया। Then the new phase starts. Now see what are political changes take place यहां पर। 200 आई थिंक ये सब चीज़ें तो इसके बाद अलग होंगी, ठीक है। ये चीज़ मेरे ख्याल से आगे पढ़ेंगे, मैं एक बार देख लेता हूँ ये आपके एनसीईआरटी में यहाँ पर है कि नहीं, ठीक है, वरना यहाँ पर क्या बताया गया है ये मेरे ख्याल से नेक्स्ट चैप्टर की बात हो गई, ये यहाँ पर गलत दिख रहा है, जस्ट अ मिनट, ठीक है, इतना ही है बस, यहाँ पर तो इतना ही है, ठीक है। ये वाले जो है वो नेक्स्ट लेक्चर की स्लाइड्स यहाँ पर लग के आ गई हैं, तो इसको हम लोग जो है वो नेक्स्ट वाले लेक्चर में यहाँ कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, छोटा सा चैप्टर है और छोटे से चैप्टर में हर्ष के बारे में यहाँ पर थोड़ी चीज़ें बस बताई गई है। चलिए मिलते हैं फिर हम लोग अपने अगले लेक्चर में। That's all for today from my side. पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।